गुद मॉर्निंग इस्टुडेंट्स तुडे वी शाल दू कुश्यू नमबर सिक्स ऑफ एक्ससाइज 6.1 कुश्यू नमबर सिक्स इस इन इच आफ दा फॉलेंग पेर्स विस नमबर इस तु दर राइट आफ दा अदर अन दा नमबर लाइन हम लोग को बताना है कि यहां पे जो दो नमबर दिये हुए हैं उन में से कौन सा राइट होगा नमबर लाइन पर तो नमबर लाइन कैसे होती थी हमारे यह जीरो के राइट में पॉस्टिव इंटीजर हम लोग राइट करते हैं एंड जीरो के लेक्ट में निगेटिव इंटीजर राइट करते हैं here we have positive integer both of them are positive integer तो हमें positive integer को यहां पर show करते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 & 9 it is not necessary to put positive sign before the number if you write means plus 1 is equal to 1 यह value same है ठीक है positive अगर आपने sign नहीं लगाया है तो कोई बात ने now here we have 9 यहां पर हमलों के पास 9 है तो बताइए 2 right कौन किसके right में 9 right में है 2 के ठीक है right में कौन है 9 number line पर तो 9 is right to the 2 9 right side में है और 2 जो है वो 9 के left में है so 9 is the right to the 2 okay next minus 3 and minus 8 here we have 2 negative integer तो हम लोग क्या करेंगे 0 plus 1 अभी ज़र negative integer है तो left side की तरब जाएंगे हम लोग minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 minus 6 minus 7 and minus 8 मतला minus 8 इदर आएगा और minus 3 यहां पर बताइए कौन right में नंबर लाइन पर इन दोनों में से कौन सा नंबर राइट पर है minus 3 राइट पर है ठीक है so लिखेंगे minus 3 is to the right of minus 8 0 and minus 1 में 0 plus 1 minus 1 obviously 0 is on the right similarly you will do part d e and f question number 7 write all the integers between the given pair write them in increasing order ठीक है increasing order means small to big increasing order means small to big मैंने बताया था आपको यह अभी समझेया कि जैसे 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 हम लोग number line के right में जाते है नंबर लाइन के हम लोग राइट में जैसे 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 चलते हैं value क्या होती है increase होती है कब increase होती है जब लोग number line के right में चलते हैं ठीक है यहां पर हम लोग को क्या करना है जीरो एंड सेविन के जीरो एंड माइनस सेविन के बीच के इंटीजर स्टाइट करने है उसके बाद उन्हें increasing order में arrange करना है जीरो एंड माइनस सेविन ओके जीरो एंड माइनस सेविन है ना यह वी हैव आ नंबर लाइन दिस यह नंबर लाइन थी हम आया पास यहां पर जीरो यह है और माइनस सेविन यह है तो increasing order में लिखने के लिए आम लोग को क्या करना पड़ेगा small to big जाना पड़ेगा small to big जाने के लिए आप क्या करेंगे number लाइन पर left to right चलेंगे क्या करेंगे आप लोग left to right चलेंगे so minus 7 के बाद कोना आ रहा है minus 6 then minus 5 then minus 4 minus 3 minus 2 minus 1 number लाइन पर आपको increasing order के लिए means small to big के लिए आपको left to right जाना पड़ेगा otherwise आप यह ध्यान रखेगा number line पर जैसे हम लोग right चाते हैं value increase होती है so 0 and minus 7 के बीच के number क्या होंगे minus 6 minus 5 minus 4 minus 3 minus 2 and minus minus 3 minus 2 minus 1 okay minus 4 and 4 अभी minus 4 and 4 के लिए हम लोग क्या करेंगे number line पर चलते हैं this is minus 4 and this is 4 okay तो क्या बताया था increasing order के लिए हम लोग को left to right जाना पड़ेगा increasing order के लिए हम लोग को left to right जाना पड़ेगा ठीक है तो minus 4 के बाद क्या आएगा minus 3 then minus 2 minus 1 0 1 2 3 4 now 4 को include नहीं करेंगे हम लोग 3 so minus 4 and 4 minus 3 minus 2 minus 1 0 1 2 3 increasing order में हमनोंने write कर दिया इसको पर रार प्रूपव साओव में लोग क्या wraps किया है